हेलो एब्रिवन, वेल्कम टू चैनल जिन्हें कुछ प्रोग्लम आ रही है और वो चाहते हैं कि उनको कुछ गाइड किया जिसके हेल्प से वो अच्छा कर पाएं इस एक्जामिनेशन में तो यह वीडियो इस पेसली उनहीं लोगों के लिए है मैट्स का वीडियो अपलोड हो चुका है अगर आपका कमपार्टमेंट लगा है मैट्स में तो तो आप एक बार देखिए फिजिट कीजे और उसके बाद उसका एडवांटेज लिजे बात फिजिक्स की अगर करें तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि इसमें ना कुछ-कुछ इजी टोपिक है फिजिक्स में वो टोपिक को सबसे पहले कर लेना है मतलब इजी टोपिक में बात करें तो हम लोग कम्मिनिकेशन सिस्टम जो है आपका ठीक है तो कम्मिनिकेशन सिस्टम एक इजी टोपिक है इसको आप कर लिजिए फिर एटम्स क कुछ-कुछ part easy है जैसे transformer हो गया है ना transformer इसको transformer ऐसे लिखा जाता है उसमे corolos, copperolos, lamination क्यों जरूरी है यह सारा चीज, corolos, copperolos, यह सब चीज, last में मैं बताऊंगा हर एक topic से की कौन सा चीज आपको पढधना है लेकिन मैं अभी special segment बता रहूं जहांपे आपको पहले फोकस करना चाहिए, उसके बाद आप फिर, आप कोई भी टॉपिक उठा सकते हैं, लाइट में भी, लाइट में भी बहुत सारा टॉपिक है जैसे, आपके पास माइक्रोस्कोप, टेली स्कोप, यह सब चीज़ पढ़ना है, और फिर एलेक्ट्रोस्टेटिक से सब में, मतलब जो थोड़ा सा डिफिकल्ट टॉपिक लगता है, उसमें आईए, ठीक है, अब बात ये कि आपको पढ़ना कैसे है, सबसे पहले ये करना है आपको, कि 2020 का जो कोश्चन पेपर आया हुआ था, जिसमें आपको कमपार्टमेंट लगा है, जो एक्जाम आप लिख करके उसी को पूरी तरीके से सोलो करिए, उसी को पूरी तरीके से याद कर लिजे, पहला पॉइंट, ठीक, दूसरा बात जो आपको यहां पर ध्यान रखना है, अगर इस पेपर में माइक्रोइस्कोप आ गया है, तो आप टेली स्कोप के लिए रेडी रहिए, कमपार्टमेंट माइक्रोइस्कोप अगर आगया है, तो टेली स्कोप के लिए रेडी रहिए, मतलब आपको related study करनी है, क्या करना है, related study, सबसे पहले 2020 वालत तो करुछी लिए ना है, उसके बाद उससे related जो बात हो सकता है, उसको भी कर लेना है, दूसरा एक्जाम पह बगर दे, कि अगर आ डाइपोल के लिए समझ गए तो रिलेटेड आपको study करना है हर एक segment में एक बात तो आपको यहां से ध्यान रखना है यह sort code का सबसे बढ़िया तरीका है number one तरीका ठीक है उसके बाद आपको क्या करना है description box में आपको link provide कर रहे हम लोग जिसमें आपको marks वाई जो मतलब one marks का question मतलब very short फिर short answer मतलब जो की तीन या चार number का question रहेगा वो question का list है और उसके बाद long answer type जो question पूछे जा सकते हैं उनका भी वहाँ पर पूरा description है और आप यह expect कीजिए कि question वहीं से आएगा समझ रहें तो उस video को भी जाकर कि आप एक बार देख लिजेगा आपको नीचे link दिया रहेगा description box में इसके बाद फिर अगर आपके पास time बचता है तो आपको क्या करना है previous year का question देख लेना है question bank ठीक है previous year का question bank आप देख लिजे अगर आप यह जो दोनों में बात बताया पहले कर चुके है तो question में जब आप observe करिए तो आपको लगेगा कि maximum चीज आपको आता है और इस तरीके से आपका result अच्छा हो जाएगा देखिए अभी compartment लगा है कोई बात नहीं है लेकिन अगर आप अच्छे धंग से पढ़िएगा बहुत अच्छा marks आएगा तो आपको लगेगा कि नह आप में गलती नहीं था समझ रहो या आप में potential है आप समय पर्फॉर्म नहीं कर पाए इसी लिए इन सारे question को बहुत अच्छे तरीके से त्यारी करिए और बहुत अच्छा marks लेकर कर आईए ठीक है इसी तरीके का कोई भी आपको अगर help चाहिए चाहे जारखन बोर्ट से related CBAC board से related या फिर general competition से related जारखन related examination से related तो बिल्कुल बताइए हम लोग पूरा प्रयास करेंगे कि आपको solution provide किया जाए वीडियो को last तक देखने के लिए thank you, thanks a lot, have a great day and all the very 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 best for examination, thank you